नमस्कार, कैसे हैं आप सब? अपने समय का सदुपयोग कर रहे हैं कि नहीं? बच्चों, आज मैं आपसे आपकी रुचि की कुछ बातें करने वाली हूँ। बच्चों, जब छुट्टियाँ होती हैं और आप घर पर रहते हो तो अपना समय कैसे बिताते हो? खेल कूद कर, पढ़ाई करके, और क्या करते हो खाली समय में? किसके साथ खेलते कूदते हो? अच्छा बताओ कौन कौन है आपके घर में? भाई बहन, माता पिता, दादा दादी, और भी लोग होंगे। अच्छा ये बताओ कि किसके साथ बातें करना आपको सबसे अच्छा लगता है? आपको किसी नई चीज़ के बारे में यदि जानना हो तो किससे पूछते हो? अच्छा बच्चों, आपको पता है हम सब तो आराम से घर में रहते हैं। आपने कभी सोचा है कि आपके आसपास रहने वाले पशु पक्षी वे कैसे रहते हैं? उनका कोई घर होता है क्या? उन्हें भोजन कौन देता होगा? बच्चों, जैसे आपके माता-पिता आपकी देखभाल करते हैं, आपके लिए भोजन पकाते हैं, वैसे ही पशु पक्षी भी अपने बच्चों की देखभाल करते हैं। आपने देखा होगा कई बार कि कुछ पक्षी हमारे घरों में भी घोंसला बना लेते हैं। आपने कभी किसी पक्षी का घोंसला देखा है? बताओ जरा, कैसे कैसे घोंसले बनाते हैं पक्षी? कौन सा कौन सा घोंसला देखा है आपने? बच्चों, आज जो पाठ हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है नादान दोस्त। यह एक कहानी है और इसके लेखक हैं मुंशी प्रेमचंद जी। प्रेमचंद जी ने बच्चों के लिए बहुत सी कहानियाँ लिखी हैं। आपने कक्षा पाँच की किताब रिमझिम में उनकी लिखी कहानी ईदगाह पढ़ी होगी। ईदगाह की तरह ही इस कहानी में भी प्रेमचंद जी ने बच्चों के मन के भावों के बारे में लिखा है। बच्चों के मन में बहुत से सवाल व उत्सुकताएँ रहती हैं, जिसका उत्तर कोई बड़ा ही दे सकता है। अगर उन्हें सही उत्तर ना मिले तो वे गलती कर बैठते हैं।
इस कहानी में आप जैसे दो बच्चे हैं, जिनके घर में दो चिड़ियाँ घोंसला बनाती हैं। वे दोनों बच्चे चिड़िया का घोंसला देखने को बहुत उत्सुक होते हैं और अपनी समझ से चिड़िया की सहायता करने की कोशिश भी करते हैं। परंतु ज़्यादा समझ न होने के कारण वे नादानी कर बैठते हैं। ठीक है बच्चों तो आइए कहानी शुरू करते हैं। पहले जानते हैं इस कहानी के मुख्य पात्र कौन हैं। मुख्य पात्र हैं केशव और श्यामा। आइए अब बढ़ते हैं कहानी की ओर। केशव और श्यामा दो भाई बहन हैं। एक दिन उनके घर के कार्निस पर एक चिड़िया ने अंडे दिए। दोनों भाई बहन चिड़िया को देखने के लिए हर दिन सुबह सुबह उठते ही कार्निस के पास पहुँच जाते थे। वे दोनों चिड़ियों को देखने में इतने मग्न हो जाते कि उन्हें खाने पीने का भी होश नहीं रहता था। उनके मन में फिर कई तरह के सवाल आते थे कि अंडे कितने होंगे, कैसे होंगे, किस रंग के होंगे, अंडों में से बच्चे कैसे निकल आएँगे, घोंसला कैसा है, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे। ज़्यादातर ये सवाल श्यामा, जो कि अपने भाई से छोटी थी, वही पूछती थी। उनके पिताजी ऑफ़िस के कामों में व्यस्त रहते थे और माँ घर के कामों में व्यस्त रहती थी। अब वे दोनों सवाल पूछें तो किससे पूछें? तो दोनों बच्चे क्या करते थे? तो दोनों आपस में ही बातचीत करके अपने मन को तसल्ली दे दिया करते थे। तो चलिए आगे देखते हैं क्या होता है कहानी में। इसी तरह से तीन चार दिन निकल गए। दोनों बच्चे अंडों के लिए परेशान रहते थे और सोचते थे कि अंडों से बच्चे जब बाहर निकलेंगे तो वे भूखे प्यासे न मर जाएँ, इसलिए उन्होंने अंडों की मदद करने की सोची। उन्होंने उनके खाने के लिए चावल के दाने और पीने के लिए पानी का इंतज़ाम किया और फिर उन्होंने चिड़ियों के अंडों को धूप से बचाने के लिए एक कूड़े की टोकरी का भी प्रबंध कर लिया और उनके नीचे बिछाने के लिए गद्देदार मुलायम कपड़ा भी ढूंढ लिया। अब उन्हें इंतज़ार था कि माँ से नज़र बचाकर किस तरह ये सब कुछ घोंसले में रख दें।
फिर एक दिन क्या हुआ कि जब उनके पिताजी दफ्तर गए हुए थे और माँ भी इन दोनों को सुलाकर खुद भी सो रही थी तो बच्चे धीरे से किवाड़ खोलकर बाहर निकल आए और अंडों की हिफाजत की तैयारियाँ शुरू हो गईं। केशव ने ऊपर चढ़ने के लिए एक स्टूल रखा। जब वह काफ़ी न लगा तो उसके नीचे उसने एक चौकी भी रख दी। श्यामा ने स्टूल को पकड़ लिया ताकि केशव ऊपर चढ़े तो गिर न जाए। केशव ऊपर चढ़ा और जैसे ही उसने कार्निस पर हाथ रखा, दोनों चिड़ियाँ उड़ गईं। उसके बाद केशव ने अंडों को देखा और श्यामा से बताया कि तीन अंडे हैं। फिर उसने सही से गद्दे पर अंडों को रख दिया और पास में ही दाना, पानी आदि रख दिया। इसके बाद उसने टोकरी को एक डंडे के सहारे खड़ा कर दिया ताकि घोंसले पर छाया हो जाए। अब श्यामा भी जिद करने लगी कि उसने भी ऊपर चढ़कर देखना है, पर केशव ने मना कर दिया और कहा कि नहीं, तू गिर पड़ेगी। फिर दोनों भाई बहन संतुष्ट होकर सोने चले गए। चलिए आगे देखते हैं बच्चों कि क्या होता है। शाम के समय जब दोनों भाई बहन सोकर उठकर बाहर आए तो देखते क्या हैं कि अंडे टूटकर नीचे गिरे पड़े हुए हैं। यह देखकर दोनों बच्चे बहुत उदास हो जाते हैं। और यह बात जब उनकी अम्मा को पता लगती है तो वह उन्हें खूब डांटती है। केशव को ज़्यादा डांट पड़ती है क्योंकि वह बड़ा है। और फिर उन्हें समझाती है कि चिड़िया के अंडों को छूने से उनके अंडे गंदे हो जाते हैं, फिर चिड़िया उन्हें अपनाती नहीं। यह जानकर दोनों बच्चे बहुत दुखी हुए और केशव तो बेचारा कई दिनों तक रोता रहा और अफसोस मनाता रहा कि उससे बहुत बड़ी गलती हो गई। फिर उसके बाद वे दोनों चिड़ियाँ भी कभी वहाँ दिखाई न दी। तो बच्चों, इस तरह ये कहानी यहाँ पर समाप्त होती है। तो कैसी है कहानी बताइए? दुख भरी है ना? ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों से बहुत बड़ी गलती हो गई थी, जिसके कारण चिड़िया ने अपने बच्चे खो दिए। अच्छा, अब बताओ बच्चों, लेखक ने कहानी का नाम नादान दोस्त क्यों रखा?
नादान दोस्त क्यों रखा लेखक ने इस कहानी का नाम? क्योंकि बच्चे चिड़िया के दोस्त तो थे, उसका भला भी चाहते थे, पर नादान होने की वजह से उन्होंने काम बिगाड़ दिया। तो आपने कहानी तो सुन ली। अब हम अलग-अलग गतिविधियों के द्वारा देखते हैं कि आपको कितना समझ आया। तो पहली गतिविधि है बच्चों, मैं कुछ वाक्य बोलूँगी, आप सुनिए और जो मैं पूछूँगी उसका उत्तर दीजिए। बच्चों, पाठ में एक शब्द आया है कार्निस। क्या होता है कार्निस? जानते हैं आप? आपके घर में है कार्निस? आपने जरूर देखा होगा, कार्निस दीवार के ऊपर को आगे बढ़ा हुआ एक भाग होता है। ज्यादातर यह खिड़की या दरवाजे के ऊपर बाहर की तरफ छत की तरह बनाया जाता है। फिर बच्चों के सामने बहुत से पेचीदा सवाल थे कि चिड़िया को खाना और पानी कहाँ से मिलेगा, उसके घोंसले पर धूप आ रही है, छाया कैसे करें। वे छोटे बच्चे थे, इसलिए उनके लिए यह सवाल पेचीदा थे। तो आपको भी पेचीदा सवाल पूछे जाते हैं कभी? याद करिए, कब होता है ऐसा? अक्सर ऐसा गणित की कक्षा में होता है। अध्यापक आपसे कई बार बड़े पेचीदा सवाल पूछते हैं, है ना? अच्छा बच्चों, फिर ये वाक्य सुनिए, मेरी कमीज में एक सुराख हो गया, अब कैसे पहनूं इसे? सुराख का मतलब समझ आया बच्चों आपको? जरूर समझ आ गया होगा। अच्छा, पाठ में एक शब्द आया था उधेड़बुन। ऐसा कब होता है? ऐसा तब होता है जब कुछ समझ में ना आए कि क्या करें, यह बात ठीक है या वह बात ठीक है। जब आप ऐसा सोचते हो तब आप उधेड़बुन में होते हो। फिर बच्चों एक शब्द है हिफाजत। ये तो बहुत आसान है, आपने कई बार सुना होगा। हमारे देश के सैनिक देश की हिफाजत करते हैं, यानी रक्षा करते हैं। अच्छा बताइए, यकायक, यकायक क्या होता है बच्चों?
जैसे हम इसे प्रयोग कर सकते हैं, बारिश यकायक शुरू हो गई या यकायक रुक गई। होता है ना ऐसा कई बार, अचानक शुरू हो जाती है बारिश और अचानक रुक भी जाती है। अच्छा बताइए, कसूर क्या होता है? जैसे चोर ने पुलिस वाले से पूछा, आखिर मेरा कसूर क्या है? मुझे क्यों सजा दे रहे हो? ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपसे छोटे-छोटे प्रश्न पूछूँगी और उत्तर के लिए आपको कई विकल्प दूँगी। आपने चुनना है कि सही विकल्प कौन सा है। सबसे पहले यह प्रश्न सुनिए, केशव के घर चिड़िया ने अंडे कहाँ दिए थे? याद होगा आपको, पहले विकल्प सुन लीजिए। छत पर, खिड़की पर, पेड़ पर या कार्निस पर कहाँ दिए थे? ये तो आपने उत्तर झट से दे दिया, कार्निस पर। बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, चिड़िया ने कितने अंडे दिए थे? दो, एक, तीन या चार? बताइए बच्चों, कितने अंडे थे? तीन अंडे, बिल्कुल सही। अच्छा, श्यामा चिड़िया के चुग्गे के लिए क्या लेकर आई? उसके खाने के लिए क्या लाई थी श्यामा? चावल, चने, दाल या शक्कर? उत्तर है चावल। जी हाँ। अगला प्रश्न है, चिड़िया के अंडों के लिए चीथड़े और दाना पानी की व्यवस्था करने का केशव और श्यामा का प्रयास क्या साबित हुआ? सार्थक साबित हुआ, नादानी साबित हुआ, आत्मघाती या मनोरंजक? क्या रहा इसमें से? यह प्रयास उनका नादानी रहा, नादानी साबित हुआ। अगला प्रश्न है, केशव ने अंडों पर किस चीज के द्वारा छांव की थी? कैसे छाया की थी बताइए तो। विकल्प सुन लीजिए, टोकरी से, बाल्टी से, बोतल से या कपड़े से। किस चीज से छांव की थी? उत्तर है टोकरी से। बिल्कुल ठीक। अगला प्रश्न, नादान दोस्त पाठ के लेखक कौन हैं? याद है बेटा? बताइए जरा, विकल्प सुन लीजिए। कृष्णा सोबती जी, प्रेमचंद जी, विनय महाजन जी या विष्णु प्रभाकर जी। क्या उत्तर है आपका? प्रेमचंद जी। प्रेमचंद जी ने यह कहानी लिखी है। अच्छा बताओ तो, श्यामा ने माँ को यह क्यों नहीं बताया कि दरवाजा केशव ने खोला था?
इसके विकल्प सुन लीजिए। इससे केशव नाराज़ हो जाता, या यह सुनकर माँ केशव को पीट देती, या यह सुनकर माँ दोनों की पिटाई करती, या फिर इनमें से कोई भी उत्तर नहीं है। बताइए कौन सा उत्तर सही है? यह सुनकर माँ केशव को पीट देती। बिल्कुल ठीक। अच्छा बच्चों, उन बच्चों के मन में क्या जिज्ञासा थी? वे चिड़िया के घोंसले के पास बार बार आते, कार्निस के पास आते, उन्हें आता जाता देखते तो जानना क्या चाहते थे? जिज्ञासा क्या थी उनकी? विकल्प सुन लीजिए, अंडों को देखने की, या चिड़िया को उड़ाने की, या चिड़िया के लिए सभी प्रबंध करने की, या फिर चिड़िया के अंडों से बच्चे बनने की प्रक्रिया देखने की। तो क्या जिज्ञासा थी? चिड़िया के अंडों से बच्चे बनने की प्रक्रिया देखने की। यही देखना चाहते थे वे। चलिए अब एक और गतिविधि करते हैं। इसमें मैं पाठ से एक वाक्य बताऊँगी। आपने बताना है कि यह वाक्य पाठ में किसने कहा था और किससे कहा था। पहला वाक्य सुनिए, बच्चों को क्या खिलाएगी? किसने बोला था यह? श्यामा ने। किससे बोला था? केशव से, अपने भाई से। दूसरा वाक्य है, जाकर कूड़ा फेंकने वाली टोकरी उठाकर लाओ। किसने बताया था ये? किसको बताया था? केशव ने श्यामा से कहा था। उसके बाद है, तीन अंडे हैं, अभी बच्चे नहीं निकले। ये बात किसने किसे बताई? केशव ने बताई थी श्यामा से जब वह ऊपर चढ़कर कार्निस पर अंडे देख रहा था। हाँ। अच्छा, अगली पंक्ति सुनिए। तुझे इतना भी नहीं मालूम, छूने से चिड़िया के अंडे गंदे हो जाते हैं। बताइए जल्दी से किसने कहा था? माँ ने। हाँ, केशव से कहा था। अगला है, मैंने तो अंडों को सिर्फ़ गद्दी पर रख दिया था। कौन बोला था ऐसे? केशव। हाँ, और उसने माँ से कहा था। चलो बच्चों, अब इस गतिविधि के बाद हम कुछ और प्रश्न करते हैं। आप इसके उत्तर बताने की कोशिश करिए, फिर मैं भी आपको उत्तर बताऊँगी। पहला प्रश्न है, श्यामा अपने भाई से क्या पूछती रहती थी?
बताइए, अंडों के बारे में प्रश्न करती थी ना? तो क्या पूछती थी? तो श्यामा अपने भाई से अंडों के बारे में प्रश्न पूछती रहती थी, भैया, बच्चे अंडे से कैसे निकल आएँगे? कैसे फुर से उड़ जाएँगे? आदि। इस तरह के प्रश्न वह पूछा करती थी। अगला प्रश्न देखिए बच्चों, केशव और श्यामा अंडों की रक्षा के लिए क्या-क्या करना चाहते थे? बताइए उत्तर, एक एक करके बताइए। केशव और श्यामा उनकी धूप से रक्षा करना चाहते थे और उनके लिए भोजन व पानी की व्यवस्था भी करना चाहते थे, है ना? अच्छा, अब बताओ बच्चों कि केशव और श्यामा के प्रयासों का क्या परिणाम निकला, नतीजा क्या निकला? नतीजा ये हुआ कि उनके छूने से चिड़िया ने अंडों को गिराकर नष्ट कर दिया। बच्चे जो करना चाहते थे वह तो नहीं हुआ, बल्कि उससे उल्टा ही हो गया। अगला प्रश्न है, यदि केशव ने अंडों को न छुआ होता तो क्या होता? सोच सकते हो आप? यदि केशव ने अंडों को न छुआ होता तो चिड़िया अंडों को सेती और कुछ दिनों के बाद उसमें से बच्चे निकल आते। ठीक है, ऐसा ही होता ना? या आप कुछ और भी उत्तर बता सकते हो? अगला प्रश्न है बच्चों, केशव और श्यामा कब अंडों को देखने जाते थे, किस समय? वह तो सवेरे उठते ही आँखें मलते हुए घर की कार्निस के पास चले जाते थे, जहाँ पर चिड़िया ने अपना घोंसला बनाया था। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, केशव को अपने किए पर पछतावा क्यों हुआ? क्यों पछता रहा था वो? केशव को अपने किए पर पछतावा हुआ क्योंकि उसकी नादानी भरी सहायता के कारण अंडों का सत्यानाश हो गया। बहुत अच्छा उत्तर दिया आप सबने। अच्छा, अगला प्रश्न है, श्यामा ने केशव की किस किस तरह से मदद की? एक एक करके बात बताइए कि क्या क्या मदद की थी श्यामा ने। सबसे पहले श्यामा केशव को वह हर चीज ला ला कर देने लगी जो केशव को चिड़िया के घोंसले के लिए आवश्यक लगी थी, जैसे कि पानी की प्याली, चावल के दाने और धूप से बचाने के लिए कूड़े की टोकरी। फिर जब जब केशव चिड़िया के अंडों को देखने के लिए स्टूल पर चढ़ता था तो श्यामा स्टूल को कस कर पकड़े रहती थी ताकि केशव गिर ना जाए। यद्यपि केशव ने श्यामा को चिड़िया का घोंसला नहीं दिखाया था, फिर भी वह अपने भाई की सहायता करती रही। तो बच्चों, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है, अंडों के नीचे गिर जाने पर श्यामा और केशव की क्या प्रतिक्रिया हुई? उन्हें क्या महसूस हुआ जब उन्होंने देखा कि अंडे नीचे गिरे हुए हैं? उत्तर इसका क्या है? जब श्यामा सोकर उठी तो उसने देखा कि चिड़िया के अंडे टूटकर ज़मीन पर पड़े हुए हैं। यह देखकर वह अपने भाई को बुलाकर लाती है। दोनों की आँखें नम हो जाती हैं। ये सब देखकर उनकी माँ बहुत गुस्सा करती है और उन्हें बताती है कि चिड़िया के अंडों को छूने से उनके अंडे गंदे हो जाते हैं और फिर चिड़िया उन्हें नहीं सेती है। यह जानकर केशव को अपनी गलती पर कई दिनों तक अफसोस होता रहा। ठीक है बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं। बच्चों, यदि आपको कभी पशु पक्षी की रक्षा करने का अवसर मिले तो आप क्या सावधानी बरतेंगे? बताइए। तो इसका उत्तर क्या हो सकता है? पहली बात कि पशु या पक्षी की रक्षा करते समय हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि हम उनके प्राकृतिक जीवन में दखल अंदाजी न करें। दूसरा, इसी के साथ हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए कि हमारी वजह से उन्हें कोई कष्ट ना पहुँचे, क्योंकि पशु और पक्षी स्वच्छंद रूप से रहना, स्वतंत्र रूप से रहना पसंद करते हैं। वे बेजुबान होते हैं, वे हमें कुछ कह नहीं सकते, इसलिए हमें उन्हें स्वतंत्र रहने देना चाहिए और जैसे वे जीना चाहें, जीने देना चाहिए। तो चलो बच्चों, अब कुछ हम व्याकरण के अभ्यास करते हैं। सबसे पहले सीखते हैं विशेषण। इन शब्दों को सुनिए जरा। तगड़े बच्चे, मसालेदार सब्ज़ी, बड़ा दिन। बताइए इसमें कौन से शब्द विशेषण है? जल्दी जल्दी बताइए। तगड़े शब्द बच्चे की विशेषता बता रहा है। मसालेदार शब्द सब्ज़ी की विशेषता बता रहा है और बड़ा शब्द दिन की विशेषता बता रहा है। तो ये तीनों शब्द हुए विशेषण।
तो विशेषण तो बच्चों आपने पहले भी पढ़े हैं, आप उन्हें जानते हैं। आज हम पढ़ेंगे विशेषण के प्रकार। विशेषण चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहला गुणवाचक विशेषण, इसमें संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रंग, आकार, स्वाद, स्थिति आदि के बारे में पता चलता है। दूसरा प्रकार है संख्यावाचक विशेषण। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, यह संज्ञा की संख्या के बारे में बताता है। तीसरा है परिमाणवाचक विशेषण, यानी माप तोल, कितना माप है या कितना तोल है, कितना लंबा, कितना छोटा, यह सब हमें परिमाणवाचक से पता चलता है। और चौथा व अंतिम प्रकार है सार्वनामिक विशेषण। सर्वनाम शब्दों से बनने वाले विशेषणों को हम सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। बच्चों, आज हम गुणवाचक विशेषण विस्तार से पढ़ेंगे और उससे संबंधित प्रश्न भी करेंगे। तो चलिए एक बार फिर से इसकी परिभाषा दोहरा लेते हैं। जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम के रंग, रूप, गुण आदि का बोध करवाएँ, उन्हें हम गुणवाचक विशेषण कहते हैं। बगीचे में सुंदर फूल हैं। यहाँ सुंदर शब्द फूल का गुण बता रहा है, तो यह गुणवाचक विशेषण है। अगला वाक्य देखिए, स्वस्थ बच्चे खेल रहे हैं। यहाँ स्वस्थ शब्द गुणवाचक विशेषण है। चलो अब कुछ गुणवाचक विशेषण लेते हैं और उन्हें वाक्यों में प्रयोग करेंगे। पहला शब्द है बड़ा पेड़। बनाइए इसके लिए वाक्य। मेरे घर के सामने पीपल का एक बहुत बड़ा पेड़ है। आपके घर के सामने कोई पेड़ है? बनाइए उसका वाक्य। अगला शब्द देखिए, स्वादिष्ट भोजन। मेरी माँ बहुत ही स्वादिष्ट भोजन बनाती है। ऐसा वाक्य आप भी बना सकते हो। कोई और वाक्य बनाने की कोशिश करिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अच्छे बच्चे, चलिए इसका वाक्य बताइए।
मेरी कक्षा में बहुत अच्छे बच्चे पढ़ते हैं। बना सकते हो ना ऐसा वाक्य? बहुत आसान है। अगला शब्द देखिए। लाल गुलाब। इसको करिए वाक्य में प्रयोग। इस बाग में लाल गुलाब खिले हैं। या कोई और वाक्य भी आप बना सकते हो। मुझे लाल गुलाब बहुत पसंद है। है ना? चलिए, अब बनाइए वाक्य सुंदर बच्चा। इसका वाक्य बनाइए। मेरे पड़ोस में बहुत ही सुंदर बच्चा रहता है। और कोई भी वाक्य आप बना सकते हो। ठीक है? चलिए, अब आगे बढ़ते हैं। अब जो गतिविधि हम करेंगे, उसमें आप रिक्त स्थान भरोगे। जो जो मैं आपसे पूछूँगी, वही वही आप रिक्त स्थान में भरोगे। सबसे पहले रिक्त स्थान के लिए दो वस्तुओं के नाम बताइए। कोई भी दो वस्तुएँ। अपने आसपास देखिए, जल्दी से उत्तर दीजिए। अच्छा, इसके बाद दो व्यक्तियों के नाम बताइए। कोई भी दो व्यक्ति, आपके मित्र, परिवार के लोग, कोई भी हो सकता है, नाम बताना है। इसके बाद दो स्थानों के नाम बताइए। कोई दो स्थान, आपका गाँव, शहर, कुछ भी हो सकता है। इसके बाद बताइए किन्हीं दो पक्षियों के नाम। पक्षी आप देखते हो, आपको पता है। कोई दो नाम बताइए। पक्षियों के बाद बताइए दो जानवरों के नाम। तो बहुत अच्छे से आपने उत्तर दिए बच्चों। तो अभी हमने क्या-क्या सोचा? दो वस्तुओं के नाम सोचे, दो व्यक्तियों के नाम सोचे, दो स्थानों के नाम, दो पक्षियों के नाम और दो जानवरों के नाम। आप मुझे बता सकते हो कि ये सारे नाम, इन्हें हम क्या कहते हैं? व्याकरण में हम इन्हें संज्ञा कहते हैं। हाँ, तो आपने अभी मुझे बहुत सारे संज्ञा शब्द बताए हैं। तो अगली गतिविधि में आपने रिक्त स्थान में संज्ञा शब्द भरने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला वाक्य सुनिए, मेरा नाम रिक्त स्थान है। अपना अपना नाम भरिए इसमें। अगला रिक्त स्थान देखिए, मेरे विद्यालय का नाम रिक्त स्थान है। इसमें भरिए अपने विद्यालय का नाम। सब अपने अपने विद्यालय का नाम लिखिए।
अगला वाक्य देखिए, मैं रिक्त स्थान शहर में रहता हूँ। अपने अपने शहर का नाम लिखिए बच्चों, जल्दी से बताइए। और अगला वाक्य है, मेरे पास एक पालतू रिक्त स्थान है। यहाँ पर अपने पालतू पशु का नाम, पालतू पक्षी का नाम आपने लिखना है। जल्दी से रिक्त स्थान भरिए। चलिए, यह गतिविधि भी अब समाप्त हुई। अब बच्चों, आपको मैं कुछ करने के लिए कार्य दे रही हूँ। आपके पास पालतू जानवर होगा शायद कोई, या नहीं है तो अपने आसपास, घर के आसपास किसी जानवर को देखिए। कुछ दिन के लिए उसे देखते रहिए कि वह कैसे रहता है, कब सोता है, कब खाता है, कहाँ-कहाँ जाता है, और उसके बाद उसकी दिनचर्या पर कुछ पंक्तियाँ लिखिए एक अनुच्छेद के रूप में। कर पाएंगे ना आप ये काम? मुझे आशा है आप बहुत जल्द ये काम कर लेंगे। ठीक है बच्चों, पाठ अब समाप्त होता है। फिर से आपसे मुलाकात होगी किसी अगले पाठ में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए। नमस्कार।